अक्सर विवादों में रहने वाला सीतापुर का जिला अस्पताल एक बार फिर सुर्खियों में है यहां दो दिन पहले जिला अस्पताल में एडमिट मरीज के परिजनों ने एक डाक्टर पर शराब पी कर इलाज करने का आरोप लगाया था साथ ही डाक्टर पर सुविदा सुल्क बसूलने की विवाद कही गए थी जिला अस्पताल पर सासर ने डाक्टर पर तो कारवाही नहीं की लेकिनad के लिए तूल की फरमान जारी कर दिया और अस्पताल की दिवारों पर पोस्टर टांग दिये जिन पर लिखा था कि यहां से द्वारा की जा रही है लेकिन गौर तलब है कि दीवार पठांगे गये पोष्टरों की संख्यादिक है जिससे अइसा प्रतीत होता है यह काम प्रीप्रांड किया गया था तदा इस कारी की जानकारी सीमस तक थी लेकिन आज सीमस इस बात को नकारते हुए दिख रहे हैं अक्सर बिवादों में रहने वाला सीतापुर जिला अस्पताल एक बार फिर सुर्खियों में है यहां दो दिन पहले परिजिनों ने एक डाक्टर के उपर शराप के नशे में होकर इलाज करने का आरूप लगाया था जिसके बाद जिला अस्पताल प्रिशासन ने उसके उपर कारवाही तो नहीं की लेकिन मेडिया के लिए एक तूलो की फर्मान जारी कर दिया जिसमें लिखा गया था कि यहां पर कबरिच कर ना बना है जिसकी जानकारी जब सीमस से ली गई तो सीमस ने बताया कि यह कार किसी अराजक तत्त्त्त्त के दोरा किया गया था सीता पोसे राजे शुकला की रिपोर्ट अधिक करते हैं तो भारी मासता में पोस्टर लगेश से तो यह अधिकाल सारे पोस्टर में तुरंध रखवाएं और आज में कुछ जगर पता जो बढ़ बच गया तो इसको बने अटवाया हम देख रहें कि वाट में या बार की तरह पोस्टर किसने लगाए उसकी जांश कर करेंगे इसको पर यह बिल्कुल गलत हैं मीडिया को अपना कार करने का पूरा अधिकार है उसका पूरा हम समर्थन करते हैं सासन की बिल्कुल मंशाद कि हर जगा ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए जिसका आमको बिल्कुल तरिच्छे से पालन करता है इंगर इंगर